Hi friends, welcome back to Education India. दोस्तों आज हम लेकर आए हैं आपके लिए प्रधानमंत्री किसान कर्ज माफी। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे आपके लिए एक बहुत ही बड़ी जो घोषणा हुई है मोदी सरकार की तरफ से उसके बारे में। दोस्तों मोदी सरकार ने यह कहा है कि KCC यदि आपके पास है तो आपका पूरा का पूरा कर्ज माफ किया जाएगा। यानी दोस्तों KCC वालों को बहुत ही बड़ा लाभ मिलेगा और उनके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। दोस्तों यदि आपके भी पास है KCC तो आप भी देख लीजिए ये वीडियो पूरा, ताकि दोस्तों आपको भी मिल सके ये सारी जानकारी कि आखिरकार हमारा कर्ज माफ होगा या फिर नहीं। दोस्तों ये मोदी जी का जो ऐलान हुआ है उसकी हम पूरी जानकारी देंगे। और दोस्तों ये जो कर्ज माफी की जाएगी वह 29 अप्रैल तक की जाएगी और 5 लाख तक की कर्ज माफी किसान की की जाएगी। तो दोस्तों ये आज की ताज़ा खबर बड़ी खबर है आपके लिए, तो हम पूरी जानकारी इसकी देंगे और एक एक जानकारी से आपको रूबरू भी कराएंगे। दोस्तों ये वीडियो आप पूरा देखिए ताकि आपको एक एक जानकारी सही तरह से मिल सके। और दोस्तों इसी के साथ यदि आप हमारे चैनल पर हैं नए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों पास ही में आ रहा होगा घंटे का निशान, उसे भी जरूर दबाइए ताकि दोस्तों आपको प्रधानमंत्री किसान कर्ज माफी से जुड़ी हर एक जानकारी सबसे पहले देखने को मिल सके। और दोस्तों यदि आप इस वीडियो को लाइक करते हो तो अच्छी बात है, और दोस्तों इस वीडियो को शेयर तो आप अवश्य करिएगा ही ताकि आपको ये जो जानकारी है वह आगे भी यहाँ पर मित्रों को मिल सके। दोस्तों इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। दोस्तों अब बताते हैं आपको कि आखिरकार क्या मोदी सरकार ने लिया है आपके लिए फैसला और दोस्तों प्रधानमंत्री किसान कर्ज माफी कैसे होगी, तो पूरी जानकारी बताएंगे। लेकिन दोस्तों उससे पहले हम जानते हैं कि आखिरकार प्रधानमंत्री ये मोदी जी कर्ज माफी कर क्यों रहे। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि विधानसभा चुनाव हुआ था 2018 में, उत्तर यहाँ पे जो है मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में, यानी तीन बड़े राज्यों में हुआ था, तो पांच राज्यों में, लेकिन तीन बड़े राज्यों में भाजपा ने अपनी सरकार बनाई हुई थी। तो वहां पर जो कर्ज माफी यानी कि दोस्तों कर्ज माफी का एक वादा किया गया था कांग्रेस के द्वारा, और दोस्तों उसी वादे के कारण बीजेपी को यानी भारतीय जनता पार्टी को एक करारी हार मिली थी। और दोस्तों उससे मोदी सरकार ने एक बड़ा सबक लिया था। और दोस्तों उसी के बाद में कुछ बड़े करारे करारे झटके देखने को मिले थे कर्ज माफी के कारण। और दोस्तों उससे अब उबरने के कारण प्रधानमंत्री यानी मोदी सरकार कर्ज माफी आपके लिए करने जा रही है। और दोस्तों जैसा कि हम बता दें तो यहाँ पे जो कांग्रेस है उसने भी किसान की कर्ज माफी के अलावा कुछ बड़े बड़े ऐलान कर दिए और उन्होंने कहा है कि हम एक अलग से किसान बजट पारित करेंगे। तो इसलिए दोस्तों प्रधानमंत्री यानी मोदी सरकार आपके लिए कर्ज माफी करेगी। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि यहाँ पर किसान कर्ज माफी यदि कर देती है तो आपके लिए कैसे करेगी और यहाँ पर आपके लिए किस प्रकार से होगी। लेकिन दोस्तों ये भी जानकारी बताएं उससे पहले आपको ऑफिशियल जो न्यूज़ आई है प्रधानमंत्री यानी मोदी जी की तरफ से, वह क्या आई है हम जानते हैं आपको एक एक रिपोर्ट के अनुसार।
दोस्तों, मोदी सरकार यानी मोदी जी ने यह कहा है कि कांग्रेस वोट के लिए किसी भी हद तक जा सकती है। दोस्तों, ये बात जो कही गई है वह किसान को लेकर कही है, कर्ज माफी को लेकर कही है। दोस्तों, उन्होंने कहा है कि कांग्रेस अपना वोट के लिए सिर्फ कर्ज माफी की थी, लेकिन यदि हम करेंगे आपके लिए कर्ज माफी तो आपकी समस्या का समाधान करने के लिए करेंगे। तो इस प्रकार से पीएम मोदी ने यह भाषण दिया और अपनी बात कही कि हम भी करेंगे आपके लिए कर्ज माफ। अब दोस्तों जानते हैं पूरी अपडेट और आपको बताते हैं कि आखिरकार उनतीस अप्रैल तक कैसे आपका कर्ज माफ मोदी सरकार के द्वारा किया जाएगा। दोस्तों, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक चुनावी रैली की और उसमें संबोधित करते हुए किसानों को लेकर कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि कांग्रेस जो है देशद्रोहियों के साथ खड़ा है और उन्होंने साथ में यह भी आरोप लगाया कि कांग्रेस जो है अपने वोट के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। तो इस प्रकार से ये मोदी ने बात कही और कांग्रेस पर एक बड़ा आरोप लगाया गया। दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने यह भी कहा कि जो कांग्रेस वोट के लिए जम्मू कश्मीर को भारत से अलग करना चाहती है, जो कांग्रेस देशद्रोही को खुली छूट देने की भी बात कर रही हो और साथ में किसान के लिए कुछ न कुछ ऐसी बातें करी जिससे किसानों को हमारे खिलाफ भड़काया जा रहा है। दोस्तों, इस प्रकार से उन्होंने बात कही। अब दोस्तों सीधे सीधे बढ़ते हैं अपनी बड़ी अच्छी खास जानकारी तरफ से जो कि आपके लिए आई है प्रधानमंत्री कर्ज माफी को लेकर। दोस्तों, जो बड़ी खबर आई है आपके लिए वह देखते हैं आखिरकार क्या है। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यानी माननीय मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री के द्वारा यह बात कही गई कि मुख्यमंत्री कुमार स्वामी और कांग्रेस एक बड़ा नाटक कर रही है। उन्होंने नाटक करने का भी आरोप लगाया और दोस्तों उन्होंने कहा कि इस नाटक के चक्कर में कर्नाटक में विकास के कार्य पूरी तरह से ठप है। और दोस्तों ये बात सिर्फ कर्नाटक पर लागू नहीं होती है, बल्कि उन्होंने देश भर के लिए बात कही है। उन्होंने कहा कि जहां पर भी राज है कांग्रेस का वहां पर ऐसा ही है, विकास का कार्य पूरी तरह से ठप है। उन्होंने इसके साथ ही कहा कि किसान की कर्ज माफी का क्या हुआ और दोस्तों इसी के साथ उन्होंने कहा कि सिंचाई योजना का भी क्या हुआ। और दोस्तों इसी के साथ उन्होंने कड़े कड़े आरोप लगाते हुए बात कही कि सूखा राहत और गन्ना किसानों की चिंता की जो बातें चल रही थी उसमें भी सरकार ने कुछ नहीं किया। तो इस प्रकार से ये बड़े आरोप लगे। और दोस्तों इसके बाद में जैसा कि आपको बता दें, मोदी जी ने कहा कि हर एक किसान यानी प्रत्येक जो किसान आता है उसका कर्ज माफ किया जाएगा। अब दोस्तों इसमें ये बड़ी घोषणा आपके लिए हुई है, लेकिन उन्होंने ये बात कही है कि यदि किसान की समस्या का समाधान होता है तब हम कर्ज माफी करेंगे। यानी दोस्तों यदि किसानों को कुछ फायदा नहीं होता है कर्ज माफी से तो हम कर्ज माफी नहीं करेंगे, और यदि होता है तो आपका कर्ज माफ किया जाएगा। अब दोस्तों ये बात मोदी सरकार ने कही है, लेकिन दोस्तों उन्होंने कहा है कि पूरी तरह से हम नहीं कह सकते कि आपकी सभी की कर्ज माफी करेंगे। लेकिन दोस्तों उन्होंने कहा कि जो भी छोटा किसान होगा जिसके पास कम खेत होगा और वह पूरी तरह से आर्थिक दृष्टि से यहाँ पे कमजोर होगा तो उसको इसका फायदा मिल पाएगा। ये इस प्रकार से मोदी सरकार ने बात कही है। लेकिन दोस्तों इसमें भी कुछ अच्छी खासी आपके लिए बात आई है, क्योंकि दोस्तों यदि आप एक छोटे किसान हैं और यहाँ पर कोई गैर संस्थागत स्रोत यानी दोस्तों साहूकार या जमींदार या फिर कोई देसी बैंकर से लोन लेते हैं तो भी आपका कर्ज माफ किया जाएगा। तो यह अच्छी खासी बात है आपके लिए कि आखिरकार आपका यदि आप एक गैर संस्थागत स्रोत यानी निजी कोई बैंक या फिर निजी कोई इलाके से लोन लेते हैं तो भी आपका कर्ज माफ किया जाएगा। और दोस्तों इसी के संदर्भ में ये बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कही है और जो कि आपके लिए काफ़ी अच्छी और काफ़ी बढ़िया भी है। तो दोस्तों इस प्रकार से ये मोदी सरकार ने अपनी पूर्ण रूप से बात कही है आपके लिए। और जैसा कि मैंने बताया है कि 29 अप्रैल से पहले पहले सूत्रों के अनुसार भी रिपोर्ट आई है कि ये पूर्ण रूप से मोदी सरकार की तरफ से घोषणा कर दी जाएगी। ये बड़ी अपडेट आई है आपके लिए। और दोस्तों अभी तो मोदी सरकार ने सब इस तरफ इशारा किया है कि हम कर्ज माफी करेंगे यदि समस्या का समाधान होता है तो, लेकिन दोस्तों सूत्रों ने तो यह बता दिया भी है कि कर्ज माफी 29 अप्रैल से पहले पहले कर दी जाएगी मोदी सरकार के द्वारा। अब दोस्तों ये हमने मोदी सरकार का एक बड़ा भाषण सुन लिया है। अब दोस्तों एक अमित शाह की तरफ से भी बड़ा भाषण आया है कर्ज माफी को लेकर, वो क्या आया है वो भी जान लेते हैं और वह भी आपके लिए काफी अच्छा है और प्रधानमंत्री किसान कर्ज माफी को काफी ज्यादा प्रोत्साहन देता है, इसको बढ़ावा देता है। दोस्तों अमित शाह ने भी मोदी जी का ऐलान यानी मोदी जी की घोषणा के बाद में यहाँ पर फिर से एक बड़ी बात कही है जो कि कर्ज माफी को लेकर ही कही है। दोस्तों उन्होंने कहा कि यहाँ पर जो कर्ज माफी और न्याय योजना का भ्रम फैला रही है वह गलत है कांग्रेस की तरफ से। जनसभा को संबोधित करते हुए शाह ने कहा कि पिछले साढ़े चार साल में जो फडणवीस सरकार ने ईमानदारी से काम किया, यानी दोस्तों महाराष्ट्र की सरकार ने ईमानदारी से काम किया, और इसके साथ उन्होंने कहा कि हमारी भारतीय जनता पार्टी ने जो देश के लिए कार्य किया वह एक तरह से कहें तो ईमानदारी के लायक ही है। उन्होंने कहा कि सिंचाई क्षेत्र में किए गए काम दिखाई दे रहे और गरीबों को हर स्वास्थ्य और पानी देने का काम भी भाजपा सरकार ने बखूबी किया है। उन्होंने कहा कि किसानों और व्यापारियों को भाजपा सरकार ने एक बहुत ही बड़ी राहत दी है। उन्होंने यह भी कहा कि जब तक राज्य के आखिरी किसान की कर्ज माफी का लाभ नहीं मिल पाता, मिल जाता, तब तक किसान की कर्ज माफी योजना राज्य में लागू रहेगी। अब दोस्तों ये देखिए किस प्रकार से महाराष्ट्र की जो कर्ज माफी भारतीय जनता पार्टी के द्वारा चलाई जा रही है उसको लेकर इन्होंने बात कही है। और दोस्तों उन्होंने यहाँ पे जो भ्रम फैलाया जा रहा है उसको लेकर भी बात कही है कि यहाँ पे राहुल गांधी सरकार आपके साथ बहुत ही बड़ा भ्रम भी फैला रही है। लेकिन दोस्तों जैसा कि आपने ये इसीलिए जानकारी दी है क्योंकि दोस्तों महाराष्ट्र में जो कर्ज माफी हो रही है वह भारतीय जनता पार्टी यानी भाजपा बीजेपी कर रही है। और दोस्तों इसके पास एक्सपीरियंस है और ये अब यहाँ पे बहुत ही अच्छी बखूबी तरीके से जिस प्रकार महाराष्ट्र में करे उसी प्रकार आपके लिए देश में पूरे देश के किसान को लाभान्वित करेगी और कर्ज माफी का फायदा उनको भी देगी। तो दोस्तों इसलिए हमें ये महाराष्ट्र की कर्ज माफी को लेकर बात बताइए कि यहाँ पर जो ये शाह का ऐलान है, शाह की घोषणा है, वह है तो विपक्षों को लेकर अपनी बात को बताने को लेकर कि किस प्रकार से हमारी कर्ज माफी की जा रही है महाराष्ट्र में। लेकिन ये बात अब देश के लिए भी लागू होगी और इसी प्रकार से पूरे देश के लिए प्रधानमंत्री मोदी जी कर्ज माफी करेंगे। अब दोस्तों इसके अलावा भी कुछ बड़ी बड़ी बात कही गई है जो कि आपके लिए ही है। और उन्होंने यह भी कहा कि प्रधानमंत्री मोदी जी यहाँ पे दो मुंह वाले नहीं है, वह सिर्फ और सिर्फ एक बात करते और वही सही सही बात करते, वह संकल्प लेकर बात करते और जिसे इसी नाम पर हमने संकल्प पत्र अपना जारी किया था। इस प्रकार से यहाँ पे अमित शाह ने एक बड़ी बात कही है जो कि हर एक किसान के लिए काफ़ी अच्छी और ख़ास बात है। दोस्तों इस प्रकार से बड़ी खबर आई थी आपके लिए हर एक किसान के लिए कर्ज माफ़ी योजना को लेकर। और दोस्तों खास बात तो इसमें यह रही कि आपकी कर्ज माफ़ी हो रही है पाँच लाख तक की तकरीबन। दोस्तों इस प्रकार से ये बड़ी खबर आई है। अब दोस्तों जानते हैं कि आखिरकार कर्ज माफ़ी किस प्रकार से हो सकती है, कैसे हो सकती है, कैसे इसकी प्रक्रिया रहेगी। अब दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि आखिरकार प्रक्रिया किस पर आधारित होने वाली है, यानी आवेदन से होगी या पर प्रमाण पत्र से होगी। अब दोस्तों ज़्यादातर ये बताया जा रहा है कि अब की बार प्रधानमंत्री मोदी जी आवेदन से ही कर्ज माफ़ी करवाना चाहेंगे और वह भी ऑफलाइन। ऑफलाइन इसलिए वो कराएगी कि ताकि सभी को फायदा बखूबी मिल जाए। तो इस प्रकार से ये बड़ी खबर आई है। और दोस्तों इसके लिए वह अलग अलग अच्छे खासे नियम बनाएंगे ताकि कोई भी बिचौलिया उनका लाभ न ले पाए, यानी सीधा सीधा किसान को ही लाभ मिले। ऐसे ऐसे सतर्क जो है कड़े कड़े नियम बनाकर कर्ज माफ़ी की जाएगी। और दोस्तों ये मोदी सरकार ने अपनी बात कही है। दोस्तों ये तो हमने कुछ बात कर ली है कि किस प्रकार प्रक्रिया आधारित रहेगी, कैसे रहेगी, ये हमने बात कर ली है। अब दोस्तों बात करते हैं कि आखिरकार ये जो प्रधानमंत्री जी का कर्ज माफी का लाभ होगा वह सभी किसान को कब तक मिल पाएगा, यानी कब तक पहुंच पाएगा, उनका कब तक कर्ज माफ कर दिया जाएगा और कितना इसका सेक्टर होगा, यानी कौन कौन से दायरे में आएंगे किसान। दोस्तों इस समय जो किसान आएगा वह अधिकतर छोटा किसान आएगा और तकरीबन ये जो कर्ज माफी का फायदा होगा वह तकरीबन यहाँ पे तकरीबन बीस करोड़ किसानों को मिल सकता है फायदा, यानी बीस करोड़ भारत की आधी से अधिक जनसंख्या भले ही है तो किसान, लेकिन उनमें से जो छोटे किसान तकरीबन बीस करोड़ है उनको इसका फायदा मिलेगा। यानी कहा जाए तो तीन हेक्टेयर से चार हेक्टेयर वाले जो भी किसान है उनको इसका फायदा मिल पाएगा। और दोस्तों यहाँ पर ये हमने बात कर ली अब तो कि यहाँ पे कौन-कौन किसान इसके दायरे में आ सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसके अलावा हम बता दें आपको कि यहाँ पर जो ये कर्ज माफी होगी इसमें यदि आप कोई सरकारी पद पर हैं, भले ही आपके पास छोटा सा खेत है लेकिन सरकारी पद पर होते हैं तो आपको इसका फायदा बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, क्योंकि दोस्तों सरकारी पद वाला अधिकतर जो आय अपनी अच्छी रखता है। इसलिए दोस्तों यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ छोटे ही किसानों को फायदा दिया जाएगा। दोस्तों इस प्रकार से ये बड़ी अपडेट आई थी आपके लिए किसान कर्ज माफी योजना को लेकर, जो कि प्रधानमंत्री माननीय मो-, प्रधानमंत्री मोदी जी सरकार नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं आपके लिए। तो दोस्तों ये थी आज की ताज़ा खबर, बड़ी खबर आपके लिए, हर एक किसान के लिए। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक करिए, फिर इस वीडियो को शेयर कीजिए और दोस्तों आगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा दीजिए, ताकि दोस्तों आपको ऐसी अपडेट सबसे पहले देखने को मिले और दोस्तों आप हमारी वीडियो देखकर खुश भी हो। और ये वीडियो दोस्तों ये शेयर कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों शेयर करोगे उतना ही आपको लाभ, हमको लाभ और जिसको ये वीडियो भेजोगे उसको भी लाभ मिलेगा। दोस्तों ये फायदा वाली बात है और ये वीडियो आप शेयर कर दीजिए जल्दी से जल्दी। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।